अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो या फिर पहली बार आया हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो आ रही है गवर्नमेंट की तरफ से। तो साथियों, government custom duty tax on electronic cigarette. दोस्तों आपने देखा होगा कि कुवैत में जितने भी शेख वगैरह होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट को वो लोग पीते हैं। दोस्तों उसमें अलग अलग फ्लेवर होता है, इसलिए लोग वो जो ज़्यादा वहाँ पे लोग इसे पीना पसंद करते हैं और काफ़ी ज़्यादा ये आसान भी होता है, ना इसे जलाने का झंझट होता है, ना कोई सिगरेट को दोस्तों वहाँ फेंकने का झंझट होता है, इसलिए ज़्यादातर वहाँ पे लोग वहाँ पे ई सिगरेट का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो उसी को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से दोस्तों ये अनाउंसमेंट किया गया। तो साथियों गवर्नमेंट की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि उसमें साथियों जो ई सिगरेट होता है उसमें हंड्रेड परसेंट टैक्स डिफर किया जाएगा। तो जो लोग भी आप लोग वहाँ पे सिगरेट को जो वहाँ पे पीना पसंद करते थे या फिर पीते थे, तो आप लोग को बता दूँ गवर्नमेंट की तरफ से दोस्तों हंड्रेड परसेंट टैक्स जो इसमें डिफर करने वाला है। तो ये साथियों अभी फर्दर नोटिस दिया गया है, जैसे कोई नोटिस में कंफर्म होती है तो मैं आप तक शेयर जरूर करूँगा। अगली जो खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है साथियों वो आ रही है ऑर्गेनाइजेशन को लेकर। तो साथियों बताना चाहूँगा demand for better organisation food truck in Serbia area. दोस्तों सुबैया जो एरिया है वहाँ पे जितने भी फूड ट्रक यानी खाने पीने की चीज़ें, जैसे कि दोस्तों फास्ट फूड वगैरह हो गया या फिर जंक फूड हो गया, उसका दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अच्छी नहीं है। तो इसी को लेकर वहाँ पे सुबैया एरिया में अच्छे से वहाँ पे बेटर ऑर्गेनाइजेशन करने के लिए कहा गया है जितने भी फूड ट्रक वगैरह हैं, ताकि लोगों को दोस्तों खाने में या ख़रीदने में कोई भी चीज़ की सहूलियत वहाँ पे महसूस हो। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो भी बहुत ही बड़ी खबर है दोस्तों, वो ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से आ रही है और मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आ रही है। तो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से कल के दिन ये अनाउंसमेंट किया गया है, सिर्फ चालीस दिनों के अंदर वहाँ पे एक हज़ार Driving licence को वहाँ पे निकाला गया। वो भी सभी के सभी दोस्तों निकालने वाले जो थे वो एक्सपर्ट थे, यानी एक्सपर्ट लोगों ने जितने भी वहाँ पे Driving licence को अप्लाई किया था, सिर्फ 40 दिनों के अंदर एक हज़ार से भी ज़्यादा Driving licence को वहाँ पे दिया गया है। तो दोस्तों अभी काफ़ी दिनों से आपने सुन रहा होगा कि सिर्फ वहाँ पे Driving licence को रद्द किया जा रहा है, पर यहाँ पे एक अच्छी खबर निकल कर आ रही कि एक हज़ार से भी ज़्यादा ड्राइविंग लाइसेंसों को लोगों को वहाँ पे दिया जा रहा है ताकि वो लोग गाड़ी वगैरह चला सकें। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो फिश मार्केट को लेकर आ रही है। तो साथियों कुवैत में जो फिश मार्केट है वहाँ पे जो फिश का प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा डीप हो रहा है, यानी घट रहा है। तो यदि मछलियाँ आप खाना पसंद करते हैं तो जाके मछलियों वगैरह को आप खा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सस्ती में दोस्तों अभी मछलियाँ आपको मिलने वाली है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे मछलियाँ ठंड में काफ़ी ज़्यादा लोग खाना कम पसंद करते हैं और फिशिंग भी काफ़ी ज़्यादा हो रही है, इसलिए दोस्तों वहाँ पे फिशलियों मछलियों का दाम काफ़ी ज़्यादा घट गया है।
अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही बहुत ही बड़ी खबर और काफ़ी बुरी खबर। साथियों वहाँ पे उनहत्तर सॉरी उन्यासी Expats को वहाँ पे गिरफ्तार किया गया है प्रोस्टिट्यूशन के धंधे में। यानी दोस्तों गंदे काम दोस्तों जो जिस्मानी धंधा होता है आप समझ ही रहे होंगे, उसी के धंधे में लगभग वहाँ पे उन्यासी लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिनमें से ज़्यादातर दोस्तों महिलाएं इसमें शामिल है और कुछ इसमें मर्द वगैरह शामिल है। सभी दोस्तों महिलाएं जो हैं वो दस से दस कुवैती दिनार, बीस कुवैती दिनार, ज़्यादा से ज़्यादा तीस कुवैती दिनार लेकर दोस्तों वो लोग धंधा वहाँ पे काफ़ी दिनों से कर रही थी। फिलहाल इस हफ्ते उन्यासी लोगों को इस तरह से वहाँ पे गिरफ्तार किया गया है। सभी पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी और सभी पर कानूनी कार्रवाई करके दोस्तों जेल भी जानी पड़ सकती है और उन लोगों को डिपोर्ट भी किया जाएगा। तो ये कुछ खबरें थी दोस्तों, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।